Maharana Pratap के नाम से भारतीय इतिहास गूंजमान है। यह एक ऐसे योद्धा थे जिन्होंने मुगलों को छठी का दूध याद दिला दिया था। इनकी वीरता की कथा से भारत की भूमि गौरवान्वित है। Maharana Pratap मेवाड़ की प्रजा के राणा थे। वर्तमान में यह स्थान राजस्थान में आता है। प्रताप राजपूतों में सिसोदिया वंश के वंशज थे। यह एक बहादुर राजपूत थे जिन्होंने हर परिस्थिति में अपनी आखिरी सांस तक अपनी प्रजा की रक्षा की। इन्होंने सदैव अपने एवं और अपने परिवार से ऊपर प्रजा को मान दिया। एक ऐसे राजपूत थे जिसकी वीरता को अकबर भी सलाम करता था। Maharana Pratap युद्ध कौशल में तो निपुण थे ही, लेकिन वे एक भावुक एवं धर्म परायण भी थे। उनकी सबसे पहली गुरु उनकी माता जयवंताबाई जी थी। हेलो एवरीवन, मेरा नाम है नीतीश पांडे और ये एक पर्सनालिटीज वीडियो की सीरीज है जिसमें हर एक पर्सनैलिटी पे मैं आपको बताऊंगा। ये बहुत ही एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो होने वाली है, लेकिन इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले I request everyone कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें एंड वीडियो को लाइक एंड कमेंट करें। आप इस चैनल पे UPSC रिलेटेड सब्जेक्ट्स को भी पढ़ सकते हैं जिनके प्लेलिस्ट हम लोगों ने बनाया है। ये सारा कंटेंट फ्री ऑफ कॉस्ट है। जो भी Serious UPSC aspirant हैं वो वाइस सर को कांटेक्ट कर सकते हैं on WhatsApp seven two double zero six eight one six seven five test series और Foundational Videos के लिए। Early life and family. Maharana Pratap का जन्म आर्ट्स के कैलेंडर के अनुसार 9 मई 1540 में उत्तर दक्षिण भारत के मेवाड़ में हुआ था। हिंदी पंचांग के अनुसार यह दिन ज्येष्ठ माह शुक्ल पक्ष की तीज को आता है। आज भी इस दिन राजस्थान में प्रताप का जन्मदिन मनाया जाता है। प्रताप उदयपुर के राणा उदय सिंह एवं महारानी जयवंताबाई के पुत्र थे। Maharana Pratap की पहली रानी का नाम अजबदे पुनवार था। अमर सिंह और भगवान दास इनके दो पुत्र थे। अमर सिंह ने बाद में राजगद्दी संभाली थी। महारानी जयवंता के अलावा राणा उदय सिंह की और भी पत्नियां थीं, जिनमें से रानी धीरबाई उदय सिंह की प्रिय पत्नी थी। रानी धीरबाई की मंशा थी कि उनका पुत्र जगमाल राणा उदय सिंह का उत्तराधिकारी बने। इसके अलावा राणा उदय सिंह के दो पुत्र शक्ति सिंह और सागर सिंह भी थे। इनमें भी राणा उदय सिंह के बाद राजगद्दी संभालने की मंशा थी, लेकिन प्रजा और राणा जी दोनों की दोनों ही प्रताप को ही उत्तराधिकारी के तौर पर मानते थे। इसी कारण यह तीनों भाई प्रताप से घृणा करते थे। प्रताप's वाइफ अजबदे। अजबदे सामंत नामदेव राव रामरख पनवार की बेटी थी। स्वभाव में बहुत ही शांत एवं सुशील थी। यह बिजोली की राजकुमारी थी। बिजोली चित्तौड़ के अधीन था। प्रताप की मां जयवंता एवं अजबदे की मां अपने बच्चों के विवाह के पक्ष में थी। उस वक्त बाल विवाह की प्रथा थी। अजबदे ने प्रताप को कई परिस्थितियों में उचित निर्णय लेने में साथ दिया था। वो हर तरह से महारानी जयवंताबाई जी की छवि थी।
उन्होंने युद्ध के दौरान भी प्रजा के बीच रहकर उनके मनोबल को बनाए रखा था। अजबदे प्रताप की पहली पत्नी थी। इसके अलावा उनकी ग्यारह पत्नियाँ और भी थीं। प्रताप के कुल सत्रह पुत्र एवं पाँच पुत्रियाँ थीं, जिनमें अमर सिंह सबसे बड़े थे। वे अजबदे के पुत्र थे। महाराणा प्रताप के साथ अमर सिंह ने शासन संभाला था। प्रताप हॉर्स चेतक। चेतक महाराणा प्रताप का सबसे प्रिय घोड़ा था। चेतक में संवेदनशीलता, वफादारी और बहादुरी कूट कूट कर भरी हुई थी। यह नील रंग का अफगानी अश्व था। एक बार राणा उदय सिंह ने बचपन में प्रताप को राजमहल में बुलाकर दो घोड़ों में से एक का चयन करने कहा। एक घोड़ा सफ़ेद था और दूसरा नीला। जैसे ही प्रताप ने कुछ कहा, उसके पहले ही उनके भाई शक्ति सिंह ने उदय सिंह से कहा, उसे भी घोड़ा चाहिए, क्योंकि शक्ति सिंह शुरू से ही अपने भाई से घृणा करते थे। प्रताप को नील अफगानी घोड़ा पसंद था, लेकिन वो सफ़ेद घोड़े की तरफ़ बढ़ते हैं और उसकी तारीफों के पुल बांधते जाते हैं। उन्हें बढ़ता देख शक्ति सिंह तेज़ी से सफ़ेद घोड़े की तरफ़ जाकर उसकी सवारी कर लेते हैं। उनकी शीघ्रता देख राणा उदय सिंह शक्ति सिंह को सफ़ेद घोड़ा दे देते हैं और नीला घोड़ा प्रताप को मिल जाता है। इसी नीले घोड़े का नाम चेतक था, जिसे पाकर प्रताप बहुत खुश थे। प्रताप की कई वीरता की कहानियों में चेतक का अपना स्थान है। चेतक की फुर्ती के कारण ही प्रताप ने कई युद्धों को सहजता से जीता। प्रताप अपने चेतक से, चेतक को पुत्र की भांति प्रेम करते थे। हल्दी घाटी के युद्ध में चेतक घायल हो जाता है। उसी समय बीच में एक बड़ी नदी आ जाती है जिससे, जिसके लिए चेतक को लगभग 21 फीट की चौड़ाई को फलांगना पड़ता है। चेतक प्रताप की रक्षा के लिए उस दूरी को फलांग कर तय कर तय करता है, लेकिन घायल होने के कारण कुछ दूरी के बाद अपने प्राण त्याग देता है। 21 जून 1576 को चेतक प्रताप से विदा ले लेता है। इसके बाद आजीवन प्रताप के मन में चेतक के लिए एक टीस सी रह जाती है। आज भी हल्दी घाटी में राजसमंद में चेतक की समाधि है, जिससे दर्शनार्थी उसी श्रद्धा से देखते हैं जैसे प्रताप की मूर्ति को। हल्दी घाटी युद्ध। हल्दी घाटी का युद्ध भारत के इतिहास की एक मुख्य कड़ी है। यह युद्ध 18 जून 1576 को लगभग चार घंटे के लिए हुआ, जिसमें मेवाड़ और मुगलों में घमासान युद्ध हुआ था। महाराणा प्रताप की सेना का नेतृत्व एकमात्र मुस्लिम सरदार हाकिम खान सूरी ने किया और मुगल सेना का नेतृत्व मान सिंह तथा आसफ खां ने किया था। यह युद्ध में कुल 20,000 महाराणा प्रताप के राजपूतों का सामना अकबर की कुल 80,000 मुगल सेना के साथ हुआ था, जो कि एक अद्वितीय बात है।
कई मुश्किलों, संकटों का सामना करने के बाद भी Maharana Pratap ने हार नहीं माना और अपने पराक्रम को दर्शाया। उसी कारण वश आज उनका नाम इतिहास के पन्नों पर चमक रहा है। कुछ इतिहासकार ऐसा मानते हैं कि हल्दी घाटी के युद्ध में कोई विजय नहीं हुआ, परंतु अगर देखें तो Maharana Pratap की ही विजय हुई थी। अपनी छोटी सेना को छोटा ना समझकर अपने परिश्रम और दृढ़ संकल्प से Maharana Pratap की सेना ने अकबर की विशाल विशाल सेना के छक्के छुड़ा दिए थे। डेथ ऑफ Maharana Pratap. Pratap एक जंगली दुर्घटना के कारण घायल हो जाते हैं। 29 जनवरी पंद्रह में प्रताप अपने प्राण त्याग देते हैं। इस वक्त तक उनकी उम्र केवल संतावन वर्ष की थी। आज भी उनकी स्मृति में राजस्थान में महोत्सव होते हैं। उनकी समाधि पर लोग श्रद्धा सुमन अर्पित करते हैं। प्रताप के शौर्यता से अकबर भी प्रभावित था। प्रताप और उनकी प्रजा को अकबर सम्मान की दृष्टि से देखते थे, इसलिए हल्दी घाटी के युद्ध के दौरान उनकी सेना में वीर गति को प्राप्त होने वाले सैनिकों एवं सामंतों को हिंदू रीति अनुसार श्रद्धा के साथ अंतिम विदा दी जाती थी। तो ये थी Maharana Pratap जी की जीवनी। आशा करते हैं कि आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, तो इसलिए इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद, जय भारत।